हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें जानवी और मोहित की शादी को एक साल का समय बीद गया था उसकी सस्राल में सब ठीक चल रहा था एक दिन मोहित हॉल में अपना काम कर रहा था और वहीं जानवी टीवी पर बच्चों का कोई रियालिटी शो देख रही थी तब ही उसकी सास वैजनती बाहर से आती है और जानवी को ऐसे हसते हुए देखकर कहती है बड़े ठाहा के लगा रही है पहू तेरी अम्मा मटक रही है क्या टीवी पर क्या बात है आज अपनी संदन को याद कर रही है आप और मैं तो इन छोटे-छोटे बच्चों का डांसिंग शो देखकर हसे हूँ कितने अच्छे लग रहे हैं यह नास्ते वे इतना ही अच्छा लगता है बच्चों को ऐसे नास्ते देखना आज आपने बच्चे की बारे में कुछ सूषती क्यों नहीं है । यही मैं सोचती तो तू इस दुनिया में होता ही नहीं अरे जिम्मेदारियों के डर से घर के वन्ष के चिंता छोड़ दोगे क्या सासुमा हम ऐसा थोड़ी कह रहे हैं और वैसे भी मॉडरन जमाने में यही सही है अब बस अभी तीन-चार साल तीन-चार साल क्यों? तीन-चार जन्मों तक मसोचना इस बारे में तुम दोनों पता नहीं कौन सी मॉडरनिटी लेकर चलते हैं? बात चल ही रही थी कि तभी जानवी के ससुर सतीश मिश्रा भी वहां आते हैं और बच्ची को लेकर चल रही भैस को लेकर सभी को शान्त करवाते हुई कहते हैं अरे वैजन्ती शान्त हो जाओ इस बारे में बेटा बहु अपनी राहे से कोई फैसला करेंगे ना हाँ तो मैं कौन सा इनके सरपर बंदूगता नहीं ने माबाब बनने को कह रही हूँ पर इन्हें हमारी भी तो सोचने चाहिए ना अरे बुढ़ा बार चल रहा है कब निकल लेंगे हम कोई पता नहीं है ओ हो सासुमा अब बस भी कर जाओ हमने जो कहना था कह दिया थीक है बहू अब जो मुझे करना है वो मैं करूंगी ही इतना कहकर वैजन्ती अपनी कम्री में चली जाती है समय बीटता है मिश्रा निवास में शांती बनी रहती है लेकिन तब ही एक दिन जब जानवी किचन में काम कर रही थी तब ही वैजन्ती आचार की बनी लिए उसमें से अचार निकाल कर खाने रखती है तो जानवी उसे टोकते हुई कहती है सासु मा बुढ़ा पे मैं खटा खा रही हो दात किरकिरे हो जाएंगे आपके होने दे बहु अभी बहुत जी कर रहा है खटा खाने का तो क्या करू अच्छा वैसे खाने में क्या बना रही है भिंडी और दाल रोटी क्यों ना ना मेरा कुछ चटपटा खाने का मन कर रहा है जी सा मचल रहा है तो ऐसा कर दमालू और फुल के बना ले मज़ा आ जाएगा खाने में सासमा आपका जी कुछ दिनों से जाद ही चटोरा नहीं हो गया है तुझे भी ऐसा लगता है बहू तेरे ससुर जी भी यही कह रहे थे वैसे लक्षन तो तब ही दिखे थे मुझे जब मोहित मेरे पेट में था उसके बार ना जाने ऐसे क्यों हो रहे इतना कहते हुए वो अचार की बढ़ने लेकर वहां से चली जाती है जानवी अपनी सास के ये अजीब हरकते देख कर हैरान थी कुछ दिनों बाद वैजनती अपने सर में दर्द की शिकायत करती है तो जानवी डाक्टर को बुलाती है डाक्टर वैजनती का चेक अप करके बताती है जानवी जी बढ़ाई हो आप की सास प्रेगनेंट है क्या? अरे डाक्टर सर में दर्द होने से कोई प्रेगनेंट कैसे हो सकता है और वो भीस उमर में बागवान ये डॉक्टर क्या बोल रही है मुझसे क्या पूछ रहे हो सब तुम्हारा किया कराया है अब डॉक्टर क्या जूट बोलेगी अरे आप लोग हैरान क्यों हो रहे है आज के मॉडन जमाने में तो आम बात हो गई है लेकिन उम्र जादा है इनकी और दो महीने भी हो खबर सुनकर जानवी तो जानवी मोहित और सतीश के भी होश उड़ गए थे तीन महीने तक तो कोई फर्क नहीं पड़ता लेकिन जब सास का पीट बाहर आने लगता है तो घर में सभी को बहुत अजीब महसूस होने लगता है एक रोज जब वैजनती हाल में बैठी जूस तब ही उसकी पड़ोसन कमली वहां आती है और वैजनती का निकला पेट देखकर हैरानी से कहती है हाई दैया जब तेरो पेट को का हो गए वैजनती मैं कुछ दिनन के लिए गाओं का गई तेरो पेट तो फूल को गुबा रहो गई हूँ ये भगपान ये कमली अंटी क्यो ही नहीं भूलता तेरो मतलब तू पेट से हैगी अरे बहु तेरी सास पेट से हैगी मतलब भू तेरे पेट निकलने के बगत में जाको पेट निकल गयो मिश्रा जी जे का गुल खिला दियो तुमने वो में टहल कराता हूं जरा आंटी आपको कुछ चाहिए था क्या चीनी पूरी में मैं नहीं सुनाती अब जब अपनों से उमीद खतम हो जाती है तो इंसान को खुद से ही उमीद रखनी चाहिए ना गाजा भैवे जनती तू भी वैसे खयाल रख्यों बहू अपनी इस उमर में प्रेगनेंट सास को कमली हस्ती हुई वहां से चली जाती है तभी म सासो मा क्या ज़रुत थी कमली आंटी को सच बताने की अब सारे महले में ये बात फैल जाएगी और हमारी इज़त का फलूदा बनेगा वो अलग मा थोड़ा तो सूचा होता ये सब कितना अजीब है क्यों अजीब है अरे अब कहां गई तुम लोगों की मौडन सोज खुद तुम्हें मा बाप बनना नहीं है लेकिन इस सुमर में सास या मा प्रेगनेंट है तो उससे भी दिक्कत है मतलब चिट भी तुम्हारी और पट प्रेगनेंट है व्यजानवी तो उसका हाथ पकड़ कर उसे संभाल लेती है और कम्री तक छोड़ाती है समय बीटता है जानवी अपनी सास का बहुत खयाल रखने लगती है ये देखकर वैजनथी को अच्छा लगता है एक दिन जब दोफैर के समय वेजनती आराम कर रही थी तब ही जानवी खाना लेकर उसके कम्री में आती है उसे सोता देखकर जानवी प्यार से अपनी सास का सर सहलाते हुए कहती है कैसा फील होता होगा ना इन नौ महिनों में समय बीता है घरवालों के लाख मना करने के बाद भी वेजनती घर में अपनी गोद भराई करने की जित करती है जिसके लिए ना चाहते हुए भी जानवी को सारी पडोसनों को घर आने का निमंतरन देना पड़ता है लेकिन गोद भराई से एक दिन पहले जानवी बार बार चक कर आने और सर घूमने की दवाई लेने के लिए क्लेनिक जाती है जहां जाकर उसके लक्षन और उसकी तबयत देखकर पता चलता है कि वो प्रेगनेंट है उसे समझ नहीं आता कि ये बात वो घरवालों को कैसे बताए अगले दिन घर में सास की गोद भराई का फंक्षन था महमानों के आने से पहले जान भी कहती है ओ सासुमा को ज़रूरी बताना है मुझे आप सबको बात आखिर है क्या? हाँ बहू कल तो डॉक्टर के पास भी गई थी ना तबयत के बारे में क्या कहा उसने? दासुमा मैं प्रेगनेंट हूँ ये खबर सुनकर जहां उसके पती और ससुर खुश थे तो उसकी सास खुशी के मारे बागलो की तरह अपने पलू से मोटा सा तक्या निकाल कर उच्छाल देती है और ये सब देखते हुए सभी हैरानी से उसे घोरने लगते है अरी बहुत जुग जुग जी तू? हाई दया, अब मैं दादी बनूगी? सासु मा, ये क्या है? तक्या? मतलब आप प्रेगनेंट नहीं हो? हाँ, मैंने जुटी प्रेगनेंसी का नाटा किया ताकि तुझे कुछ तो है सासो कि तेरी सास बुढ़ाप में मा बनने से इतनी खुश हो सकती है तो तू क्यों नहीं? और मैंने ही डाक्टर से जुट बुलवाया था वही तो मैं भी सोचू, मैंने तो कपका तुमें प्यार जताना बंद कर दिया? तो फिर तुम तो चुप करो जी मा तो फिर आज का ये फंक्शन? वह तो हो गाई, मेरी नहीं, बहु की गोद भराई होगी, खुश खबरी तो आज मिली है, ये भी बहुत बड़ी बात है तब ही सभी पडोसने आना शुरू हो जाती है, तो वह जनती अपनी बहु को लाल चुनरी उड़ा कर सोफे पर बठा देती है पडोसनों को भी जानवी की जूटी प्रेगनेंट सास का पता चल जाता है जिसके बाद सभी उसकी सास की जगा जानवी को आशिर्वाद देते है दोस्तों अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा